अब तो किसी ब्रॉजर में चले जाना है जाने के बाद आपको सबसे पहले किसी ब्रॉजर में चले जाना है जाने के बाद आपको simply यहां पर टाइप करना है SBI Online या फिर SBI Login जो भी आपको डालना चाहते हैं मैं यहां पर SBI Login नहीं टाइप करता हूं ठीफेंस उसके बाद आपके सامने के यहां पर करेसी साइट तो तो मैं यहां पर login to login पर क्लिक करता हूं उसके बद आपके सामने कुछ इसेंडर फेश हो जाएगा ठीफ हैं तो मैं इसे पहले ही कर्टिणू टू login पर क्लिक करना है ठीफ हैं उसके बद आपके सामने कुछ इसेंडर फेश हो जाएगा ठीफ हैं तो देखें मेरा यहां पर यूजर आइडी और पासवर्ड ठीफ हैं अपना यूजर आइडी पासवर्ड जदि आपको यूजर आइडी और पासवर्ड नहीं फिल करने पाद आपको यहां पर हैं तो आपको यहां पर फिल करना है ठीफ हैं तो देखें आपके सामने कुछ इसा इंटरफेस्ट हो जाएगा तो सिंप्ली आपको यहां पर थोड़ा मैं इस से जूंग करना है यहां पर एक अप्शन होगा यहां पर यहां पर क्लिक करना है तो देखिए आपके सामने यहां पर एक अप्शन देखने को मिलेगा कि अपको यहां पर क्लिक करना है तो यहां पर एक अप्शन देखने को मिलेगा कि अपना यहां पर एक्टिवेट कर सकते हैं हमको यहां पर अपने है अपका डेवीट करना है तो हमको यहां पर request ATM card डेवीट करना है तीफेंस उसके बाद देखें आपके सामने कुछ इसे एंटरेफेस सो हो जाएगा तो simply आपको यहां पर में जूम करके दिखा दूँ तो सारा यहां पर सो हो जाएगा तीफेंस आपका एकाउंट ही है जो भी है अपना सेलेक कर आते हैं आप इसमें से सेलेक कर लिएगा ठीक मैं यहां पर वीजा सेलेक कर लेता हूं इंटरनेशनल या फिर डोमेस्टिक या पी जो भी अपना रखना चाहते हैं अब रख सकते हैं मैं यहां पर वीजा इंटरनेशनल काड़ करता हूं ठीफेंस उसके बाद यहां पर जो आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं जो कि मैं अप्लाई इस लिया नहीं करा हूं कि मेरे पास अल्रेडी दो-दो एटेया पढ़ा हुआ है ठीफ तो उम्मीद करते हूं कि इस वीडियो में आपको समझ में आ गये होगा कि कैसे डेविट कट को अप्लाई किया जाता है तो उम्मीद करते हूं कि यह वीडियो आपको पसंद देवाँ जदि आपको यह वीडियो पसंद ना है वाँ तो लाइक और शेर कर देना और हाँ फेंस प्रीज में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले जोकि मैं ऐसे इसे इंट्रेस्टिंग वीडियो लाते रहता हूँ ओके थाइंकू फेंस बहुत बहुत धन्यवाद मेरा फ्रीज में देखने करें